हॉस्पिटल में उनको रहने दो, रहने दो।
वही दोनों भाई लेके गया उठा के, सोनार है ना, वो सोनार उठा के लेके बोला कि कुछ नहीं होएगा, हम नहीं कोई करेगा केस तो हम करेगा केस।
मगर वो बिल्डर ने जबरदस्ती उसको निकाला, बोला कि अगर ये हॉस्पिटल से अगर हम नहीं निकालेंगे तो हम हाथ उठाएंगे, अगर आप पुलिस केस करोगे तो हम पुलिस को पैसा दे के दबा देंगे, कचहरी तुम लड़ते रहना, धक्का सहते रहना, तो गरीब आदमी क्या कर लेगा मेरा।
अभी वो भी हाथ उठा लिया, उसके सामने है, क्या कर लेगा।
ऐसा धमकी दिया है, ऐसा बोला है हॉस्पिटल में।
ऐसा पुलिस वाला कल धमकी दे के गया।
और उसके बाद में
कौन धमकी दिया है?
और पुलिस
हमको
क्या धमकी दिया आपको?
वाला यही किया कि तुम बैठे रहो बैठे रहो, तुम्हारा मट्टी आएगा, बैठे रहो बैठे रहो।
हाँ
मैं बोला कि छोटे बच्चे छोड़ के मैं कहाँ कहाँ भागू, तुम यहाँ से निकाल के वहाँ लेके गए, वहाँ से निकाल के वहाँ लेके गए, वहाँ से निकाल के जय जय में लेके गया।
इनको चलने को नहीं हो पा रहा है मम्मी को हमारे, एकदम बिल्कुल नहीं चल पा रहे। अभी इनको अब नहीं विश्वास, इनको एक कदम इनको बोलो दौड़ के दिखावे।
जय जय से वो जब बूढ़े होता है ना, वो पेपर लेके भी भाग गया रात के समय में।
हाँ 60-65 साल की उम्र है। कल हमने पैसा भर के वहाँ बॉम्बे हॉस्पिटल में पैसा भरा और उसके बाद में पैसे का रसीद है मेरे पास पहुंची, और वहाँ पे हमने बॉडी के लिए खड़ा खड़ा था तो मालूम पड़ा कि बॉडी हमारा वहाँ से लापता पुलिस वाले लोग कर दिए, उसको लवारिस में डाल दिए वहाँ।
इनका सही नहीं है, कहीं भी नहीं सही है, सही क्या मालूम किधर लेके गए ऐसा।
नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर। दोस्तों, आज की खबर कुछ अनसुलझे सवालों को लेकर। अनसुलझे सवाल, 20 तारीख को जो हादसा हुआ वसई में, वसई के मानिकपुर में हादसा हुआ। उस हादसे में एक बिल्डिंग का छज्जा गिरा, कुछ लोग जख्मी हुए, उसमें से एक महिला की मौत हुई। उसी मामले में कुछ अनसुलझे सवाल है, उस पर मैं भी कुछ कहना चाहूंगा। आप सभी जानते हैं 20 मार्च को यह हादसा हुआ। हादसे में एक महिला की जान गई। महिला की जान <coughs> 2 दिन के बाद गई है। 20 तारीख को हादसा हुआ, बिल्डिंग का स्लैब गिरा, मणिपुर की बिल्डिंग का स्लैब गिरा। उस स्लैब के गिरने से वहां नीचे खड़े रिक्शा क्षतिग्रस्त हुए और रिक्शे में सवार कुछ लोगों को चोट आई। एक महिला को गंभीर चोट आई जो रिक्शे में सवार होने वाली थी, गंभीर चोट आई, उसको वसई के बंगली हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। 2 दिन के इलाज के बाद 22 तारीख को उसको मुंबई रेफर किया गया और बॉम्बे अस्पताल में 22 तारीख को दोपहर में उसकी मौत की खबर आई। आज 22 के बाद में 26 तारीख है, 26 मार्च, यानी कि 22 को पकड़ा जाए तो 22, 23, 24, 25, 26, पांचवा दिन है। अभी तक उस महिला की लाश वसई आई नहीं है। अभी तक उस महिला का अंतिम संस्कार उस मृतका का नहीं हुआ है। अब इसके पीछे क्या कारण है, क्या पहलू है, ये बड़ी ही रोचक बात है। दरअसल 20 तारीख को जब हादसा हुआ, उसी दिन शिकायत दर्ज होनी चाहिए थी, कंप्लेन होनी चाहिए थी, लेकिन 20 तारीख को कोई कंप्लेन नहीं हुई।
2 दिन के इलाज बाद 22 तारीख को जब महिला की मौत हुई तब कंप्लेन हुई पुलिस स्टेशन में, और कंप्लेन हुई इसमें पुलिस ने महिला के किसी रिश्तेदार को फरियादी नहीं बनाकर जो रिक्शा चालक जिसका रिक्शा क्षतिग्रस्त हुआ उसे फरियादी बनाया। रिक्शा चालक का नाम है भानुदास रामचंद्र पाटिल। ये आप FIR का कॉपी देख सकते हैं। इस रिक्शा चालक भानुदास रामप्रसाद रामचंद्र पाटिल को पुलिस ने फरियादी बनाया। इसने फरियाद दी और फरियाद में ये कहा कि इसके रिक्शा में बैठने के समय महिला के ऊपर छज्जा गिरा, महिला की मौत हुई। अगले दिन जब मामला तूल पकड़ा था तो अगले ही दिन महानगर पालिका ने तुरंत से उस बिल्डिंग के ऊपर पूरी तोड़क कार्रवाई करते हुए 23 तारीख को बिल्डिंग को जमींदोज कर दिया। वो भी वीडियो हमने आप आगे बनाए हैं, न्यूज आपने देखी है। और उस दिन महानगर पालिका ने एक और FIR दर्ज करवाई जमीन मालिक के ऊपर, जिसमें 4 बहनों के ऊपर FIR दर्ज हुई है, वो MRTP act के तहत। तो MRTP act अलग एक एक्ट है, वहाँ अनधिकृत बांधकाम होता है तो वो महानगर पालिका का काम है कि वो FIR कराए, और वो FIR भी 23 तारीख को हुई। लेकिन 22 तारीख की इस FIR पे कई सवाल उठ रहे हैं। इस FIR पे सवाल ये उठ रहे हैं कि परिवारजनों का ये कहना है कि जब हादसे में मौत उनके रिश्तेदार की हुई तो किसी और के नाम से फरियाद क्यों ली गई, जबकि पुलिस का तर्क यह है कि उस समय वहां पर मौजूद वो रिक्शा वाला था, इसके लिए उसके नाम से फरियाद ली गई। और साथ ही साथ पुलिस ने आधिकारिक तौर पर भी कोई बयान दिया नहीं है इस मामले में। लेकिन हमने जब पुलिस से बात की, पुलिस से मुलाकात की, बात की, तो पुलिस का ये कहना था कि फरियादी ये जो पक्ष है महिला के रिश्तेदार, ये पुलिस को कोऑपरेट नहीं कर रहे और इस महिला के रिश्तेदार में से कोई पहुंचा नहीं था कि जिसकी शिकायत पुलिस ले पाए। इसके लिए पुलिस ने फरियादी उस रिक्शा चालक को बनाया, जबकि पुलिस की इस बात में सच्चाई नहीं है, क्योंकि मैं खुद 22 तारीख को मानिकपुर पुलिस स्टेशन में गया था और वहां उस समय महिला मृतका के रिश्तेदार मौजूद थे। मैंने उनका इंटरव्यू लिया था, वो वीडियो आगे के चैनल में, आगे के वीडियो में लगाया हूं। इसके लिए ये पुलिस का तर्क जो पुलिस ने आधिकारिक तौर पे नहीं कहा है, लेकिन हमारी मुलाकात में पुलिस ने कहा है कि फरियादी ये महिला के रिश्तेदार कोई आए नहीं, इसके लिए हम उनकी फरियाद नहीं ले पाए। पुलिस ने ये तर्क हमें दिया, ये कहीं रिकॉर्ड पे नहीं है, लेकिन पुलिस की ये बात सच नहीं है। इसका प्रमाण मैं खुद हूं और मानिकपुर पुलिस स्टेशन की CCTV footage भी है। इतना ही नहीं, ये लोग दोपहर में 3 बजे आए तो रात को 10 बजे तक वो वहीं पर थे, ऐसी जानकारी सूत्रों से मेरे पास में आई। अब जब इनकी फरियाद नहीं ली गई तो जाहिर सी बात है वो फरियादी नहीं है, उनको FIR copy रात तक नहीं मिला और पुलिस उन पर दबाव बनाने लगी कि आप जाओ बॉडी क्लेम करो।
इस महिला के रिश्तेदार पक्ष को ऐसा लगा कि इनसिक्योरिटी लगी कि कहीं ना कहीं हमारे नाम से क्यों एफआईआर नहीं ली गई, हमको एफआईआर में फरियादी क्यों नहीं बनाया गया, इसमें क्या कुछ है। इस इनसिक्योरिटी में इन लोगों ने बॉडी क्लेम नहीं की। एक दिन निकल गया, 23 तारीख भी निकल गई, फिर 24 तारीख आई, फिर आना जाना आना जाना लगा रहा। इनका ऐसा आरोप भी है कि पुलिस उनको धमका रही है। इन्होंने एक साथी चैनल के ऊपर विस्तार में ये आरोप लगाए और साफ शब्दों में खुद परिवार ने नहीं बल्कि पड़ोसियों ने तक कहा है कि पुलिस उनके ऊपर दबाव बना रही है, जबकि पुलिस का यह तर्क एक ही तर्क है कि ये लोग कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं। तो इन्होंने बॉडी क्लेम नहीं की इस बार यह सोचकर कि हम अगर बॉडी क्लेम कर देते हैं तो शायद आगे हमको जाकर कोई सहयोग नहीं मिलेगा, क्योंकि एफआईआर में हमारा नाम तक नहीं है। तो इनकी इनसिक्योरिटी अपनी जगह पे है, पुलिस का काम अपनी जगह पे है। 2 दिन 3 दिन बाद में मामले में 24 तारीख को पुलिस हस्तक्षेप करती है। मुंबई हॉस्पिटल से बॉडी को निकाला जाता है और बॉडी को जेजे अस्पताल में पहुंचाया जाता है पोस्टमार्टम के लिए। पहले 2 दिन निकले, फिर 24 को पोस्टमार्टम हुआ। पोस्टमार्टम होने के बाद भी जैसा पोस्टमार्टम हुआ कि बॉडी परिजनों को सौंपनी होती है और ये काम है, क्योंकि ये हादसे में जान गई है, ये काम है पुलिस का। लेकिन पुलिस इन परिवार वालों के ऊपर ये दबाव बना रही है कि आप जाओ और वहां से बॉडी लाओ, बॉडी क्लेम करो। जबकि अगर परिवार वाले नहीं जा रहे तो पुलिस क्यों नहीं वो बॉडी वहां से क्लेम करके लाती है और इनको हैंडओवर कर रही है, ये अभी तक समझ में नहीं आया। क्या पुलिस का काम नहीं है कि बॉडी क्लेम करे, बॉडी लेकर आए और इनको सुपुर्द करे? पुलिस का काम नहीं है ये। लेकिन पुलिस इस तरह से नहीं करके इन परिवार वालों के ऊपर दबाव बना रही है, आप जाओ और बॉडी क्लेम करो, ये इनका आरोप है। साथ ही साथ इस मामले में, इस एफआईआर में जो एफआईआर दर्ज की गई इसमें धारा 304 अ, 337 और 427 3 कलम लगी है। और इसमें सिर्फ एक व्यक्ति जिसका नाम गुरुवारी यादव उर्फ चौधरी, उसको आरोपी बनाया गया है, जो कि कॉन्ट्रैक्टर है और जो भी बांधकाम चल रहा था उसका कॉन्ट्रैक्टर है, उसके ऊपर गैर जिम्मेदारी का यह मामला दर्ज किया गया है। जबकि इसमें बिल्डर जो है उसको भी आरोपी बनाया जाना चाहिए था, लेकिन उसको भी आरोपी नहीं बनाया गया है। कोई भी कॉन्ट्रैक्टर काम कब करता है? जब उसको कॉन्ट्रैक्ट मिलता है। तो जितना कॉन्ट्रैक्टर जिम्मेदार है उतना ही काम देने वाला बिल्डर भी जिम्मेदार है, उसके ऊपर भी मामला दर्ज होना चाहिए था, लेकिन यह मामला दर्ज नहीं हुआ। कल एक चैनल में इन लोगों ने मुलाकात दी, आपने वो वीडियो कई लोगों ने देखा है।
उसमें ये लोग साफ तौर पर इस तरह से आरोप लगा रहे हैं कि पुलिस धमका रही है और दबाव बना रही है। तो क्या वाकई में ये मामला इस तरह से जाएगा? क्या उस महिला को मौत, जिसकी मौत हुई है, उसको इंसाफ के लिए इतना भटकना पड़ेगा कि उसकी लाश आज 5 दिन से अंतिम संस्कार के लिए भी रुकी हुई है? क्या यह हमारे देश का कानून कहता है कि एक मौत को, एक महिला की मौत के बाद भी उसकी बॉडी को इंसाफ न मिले? कहीं ना कहीं इस मामले में काफी पहलू है जो अभी भी छुटे हुए हैं। प्रशासन आखिर किस दबाव में काम कर रहा है, यह नहीं समझ में आ रही। क्यों नहीं प्रशासन अपना काम करता है, क्यों नहीं पुलिस जो फैक्ट है उनके ऊपर काम करती है? एक सोच का विषय है। इस मामले में पुलिस ने अब तक क्या किया मैंने आपको बताया, और कहीं ना कहीं पुलिस ने एक बार जाके इन फरियादी के घर पर नोटिस भी लगाया। ऐसी भी जानकारी सामने आई कि आप बॉडी क्लेम करो, नहीं तो हम अपने हिसाब से काम करेंगे। तो इस तरह से कहीं पे होता हुआ हमने तो नहीं सुना है। और हम जब गए, अप्रोच किया हमने मानिकपुर पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक से अप्रोच किया कि आप इस मामले में आधिकारिक बयान दो, तो उन्होंने बयान तक नहीं दिया। आपको याद होगा वसई अंतर्गत एक मामला हुआ था, श्रद्धा वालकर हत्याकांड। उसी में यही police station Manikpur police station था, यही स्टाफ था। इसका रवैया तब भी पूरे देश में सामने आया था कि मानिकपुर पुलिस स्टेशन का काम करने का तरीका कैसा है। एक बार फिर वही चीजें यहां सामने दिखती नजर आ रही है। वरिष्ठ अधिकारियों से हम यही कहना चाहेंगे कि जो भी हो, मामले में एक महिला की जान गई है, उसको इंसाफ मिलना चाहिए। देखिए महिला के परिजन ने साथी चैनल को इंटरव्यू में क्या कुछ कहा। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
हॉस्पिटल में उनको रहने दो, रहने दो।
वही दोनों भाई लेके गया उठा के, सोनार है ना, वही सोनार उठा के लेके बोला कि कुछ नहीं होएगा, हम नहीं कोई करेगा केस तो हम करेगा केस।
मगर वो बिल्डर ने जबरदस्ती उसको निकाला, बोला कि अगर ये हॉस्पिटल से अगर हम नहीं निकालेंगे तो हम हाथ उठाएंगे, अगर आप पुलिस केस करोगे तो हम पुलिस को पैसा दे के दबा देंगे, कचहरी तुम लड़ते रहना, धक्का सहते रहना, तो गरीब आदमी क्या कर लेगा मेरा।
अभी वो भी हाथ उठा लिया, उसके सामने है, क्या कर लेगा।
ऐसा धमकी दिया है, ऐसा बोला है हॉस्पिटल में।
ऐसा पुलिस वाला कल धमकी दे के गया।
और उसके बाद में
कौन धमकी दिया है?
और पुलिस
हमको
क्या धमकी दिया आपको?
वाला यही किया कि तुम बैठे रहो बैठे रहो, तुम्हारा मट्टी आएगा, बैठे रहो बैठे रहो।
हाँ
मैं बोला कि छोटे बच्चे छोड़ के मैं कहाँ कहाँ भागू, तुम यहाँ से निकाल के वहाँ लेके गए, वहाँ से निकाल के वहाँ लेके गए, वहां से निकाल के जय जय में लेके गया, जय जय से वो जब बॉडी होता है ना, वो पेपर लेके भी भाग गया रात के समय में।
इनको चलने को नहीं हो पा रहा है मम्मी को हमारी, एकदम बिल्कुल नहीं चल पा रहे। अभी इनको अब नहीं विश्वास इनको एक कदम इनको बोलो दौड़ के दिखावे। हाँ, 60-65 साल की उम्र है। कल हमने पैसा भर के वहाँ बॉम्बे हॉस्पिटल में पैसा भरा और उसके बाद में पैसे का रसीद है मेरे पास पहुंची, और वहाँ पे हमने बॉडी के लिए खड़ा खड़ा था तो मालूम पड़ा कि बॉडी हमारा वहाँ से लापता, पुलिस वाले लोग कर दिए, उसको लवारिस में डाल दिए।
इनका सही नहीं है, कहीं भी नहीं सही है। सही क्या मालूम किधर लेके गए।
एग्जैक्टली क्या हुआ था? बताया जा रहा है कुछ और, ये मामला कुछ और है। क्या मामला है?
मामला यह है कि अभी उसके पहले तो हमको नहीं मालूम है। अभी हमारी बेटी और रिक्शे के अंदर बैठी थी, उसके माध्यम से हमको जानकारी मिला, उसके माध्यम से।
बराबर।
तो जैसे कि वो हमारी लड़की जो है वो रिक्शे में पहला आकर के बैठी, लड़की, हाँ हाँ, नहीं नहीं, मेरी लड़की जख्मी नहीं हुई।
क्या आपकी लड़की भी उसमें जख्मी हुई थी?
तो मेरी लड़की पहले आई तो रिक्शा में बैठी, फिर दूसरी आई तो रिक्शा में बैठी वो दूसरी लेडीज। उसके बाद में वो तो ठीक है। उसके बाद में ये जब आती थी तो ये लड़की दौड़ते दौड़ते आके रिक्शा में चढ़ गई और इसके मम्मी को मानो मेरी बेटी देखी नहीं, और तब तक ऊपर से सज्जा गिरता है। जब सज्जा गिरता है तो रिक्शे के अंदर तो थोड़ा कम गिरता है, लेकिन टोटल सज्जा वो औरत के ऊपर गिरती है, ये लड़की के माँ के ऊपर। तो वहाँ गुब्बारा उड़ जाता है। गुब्बारा उठने के बाद में बहुत कुछ समय तक कुछ मालूम नहीं पड़ता है, वहाँ का स्थानीय लोग बताते हैं कुछ मालूम नहीं पड़ता है। उसके बाद में जब ये लड़की रोने लगी तो गाँव देखे लोग कि इसकी मम्मी किधर है, इसको चुप कराने लगे, लेकिन चुप करने को कोई ये चुप नहीं होती थी। तो उसके बाद में जब मलबा के अंदर जो साड़ी दिखी, ये हुआ कि जरा इसके अंदर देखो, ये तो इसकी मम्मी नहीं है।
यही साड़ी है, यही साड़ी है, यही साड़ी है, पुणे से
जब ये मम्मी ये नहीं है तो जब स्थानीय लोग वहाँ के जब वो मलबा को हटाने लगे तो उसकी मम्मी वो मिली।
यही साड़ी दिखाया।
कुछ लोग वही लोग ने वहाँ के लोग ने लेकर के बंगली हॉस्पिटल भगे। अब बंगली हॉस्पिटल के बाद में मैं कुछ नहीं जानता हूँ, उसके बाद इन लोग से आप ट्रीटमेंट लीजिए।
अरे है फट गया पूरा।
माँ जी एक बात बताओ मुझे, अभी अभी आपकी जो बहू थी उस बहू का जो शरीर है वो दे नहीं रहे, क्या बोल रहे हैं आपको?
हाँ, वो जो बॉडी करा ना, तो वहाँ का पुलिस जो सर्टिफिकेट बनता है तो वो पुलिस लेके भाग गया और मैया उधर मैया छोड़ दिया।
हाँ, भाग गया पुलिस।
इनका साइन चाहिए ना, ये साइन करेगा तभी तो निकालेगा ना। ये पैसा भर के कुछ कोई आदमी बुलाया तो चले गया, तो बोलते आते हैं तो बॉडी से निकाल के चलता है।
पुलिस वाला इधर ही से धमकी देकर
इधर ही से धमकी हमको गया था, सब कोई था,
आप लोग थी क्या जब धमकी दी
मेरे को भी बोल के गया, मेरे को भी बोला।
<coughs> सबको बोल के गया।
आपको? क्या बोला वो?
मैं आई देखने के लिए ना, तो पुलिस वाला क्या बोल रहा है कि
हाँ हाँ हाँ
बैठो रहो, हमें
मतलब आप क्या इधर क्या करने आए हो, आप क्या करने आए हो?
हाँ
पहले दिन आया तो बोला क्या करने आए हो, उनको क्या करने आजू बाजू में है तो भाई सपोर्ट थोड़ा देंगे ना, और
जाओ जाओ।
हाँ,
रो रही है तो उनको चुप तो कराना अपना फर्ज होता है कि नहीं होता है, इतना बोला।
बराबर है।
फिर उसके बाद फिर दोबारा जब गया, फिर दोबारा आया तो हम लोग फिर आए तो बोल रहा है क्या कि जब देखी तो आ रहा है, तो मैं बोली जब इतना बोल रहा है तो क्या अपना इधर खड़ा होकर के फायदा है।
देखो ये पूरा फट गया है।
जाने लगे तो बोला कि ओ भाभी जा क्यों रही हो, आओ तुम्हारा हम खातिर करने आए। मैं बोली कि हमारा क्यों खातिर करेंगे भैया, जिसका खातिर करने आए हो उसी का खातिर कीजिए, उसी को सपोर्ट दीजिए।
हाँ, खातिर करने का ये पूरा खींच खींच के पूरा पीठा से घस के फट गया पूरा साड़ी, ये ब्लाउज।
वही तुम्हारी माँ थी ना, वही सब घर चलाती थी ना?
हाँ, वही वही वही।
तो अभी आपका घर का पूरा सहारा निकल गया।
कोई नहीं है भैया, कोई नहीं है सहारा हमको, कोई नहीं है। कौन पालेगा मेरा? ये घुटना बहुत दर्द करता चलता है तो मेरे क्या कड़ी लग जाता है इसमें। सोता सोता के मैं उठता है बैठ बैठ के। कौन चलाएगा खर्चा, कौन इसको देखेगा, हम कितना दिन जिएगा बताइए, आप ही बताइए ना। है इसको तो मैं देखूँ कि उसको मैं देखूँ, किसको देखूँ, किसको देखूँ, किसको किसको मैं देखूँ। अभी मेरा काम आए है लेकिन नौकरी हम नहीं है। एक रोटी कोई सहारा हमको रहा कि वो तो चलेगी तो आप कौन देखेगा। हमको चाहिए बच्चे लोग के कुछ।
ये लोग को हमको हमारे पास लोग फ़ोन किए कि हमारी पत्नी का डेट हो गया है। तो मैं बोला अच्छा डेट हो गया है तो आपका FIR हुआ कि नहीं हुआ है? तो ये माजी बोलती है कि वो लोग किए होंगे, हमको कुछ मालूम नहीं है। मैं बोला कि इसके पहले मेरे को क्यों नहीं बताई? तो बोलती है हम रोने दाने में हमको कुछ को कोई ज्ञान नहीं है, अपने बहू को मैं देख रही हूँ। मैं बोला कि अभी जा करके पुलिस में देखो FIR हुआ कि नहीं हुआ है, डेट होने को हो गया लेकिन FIR police किया कि नहीं किया है, उसके विषय में कोई इंक्वायरी किया कि नहीं किया है। तो फिर ये लोग हमको लेकर के पुलिस चौकी के गए। कितना बजे? 3 बजे। 3 बजे जब 3 बजे गए तो मैं बोला FIR साहब, तो बोलते हैं बैठो मैं FIR तुम्हारा लिख रहा हूँ। दोपहर को 3 बजे से लेकर के और 11:30 बजे रात तक हम लोग वहीं सब जन बैठे रहे। तो 11:30 जब बजे जब हुआ तो बोलने में सर मेरा FIR दीजिए। तो बोलते हैं कि तुम्हारा FIR आज नहीं मिलेगा, साहब चले गए हैं, सुबह में आओ। जब सुबह में हमने 9 बजे गया तो बोलते हैं FIR तुम्हारा मिल जाएगा, घबराओ मत, तुम बॉडी लेके आओ, खाली बॉडी लेके आओ। मैं बोला FIR हमको दीजिए, बॉडी हम तुरंत लेकर के आते हैं, हमको FIR दीजिए। बोलते हैं जब तक तुम FIR नहीं, बॉडी नहीं लेके आओगे तब तक तुमको FIR नहीं मिलेगा। फिर वो संदेह से मैंने आया बड़े साहब के पास जो मैडम है दीनदयाल नगर में। जब यहाँ मैंने आया मैं बोला मैडम मेरी एक्सपायर हो गई हैं और उनका अभी तक FIR नहीं हुआ है, ना FIR की कॉपी पुलिस हमको दे रही है। तो वो जब कंप्यूटर में देखे तो बोलते हैं FIR तो हो गया है, ये तो कल का ही हो गया है। जब कल का ही हो गया है तो फिर हमको तो नहीं मिला। बोलता है नहीं आप जाके वहाँ मांगो। मैं बोला वहाँ तो हम कल से लेकर के और अभी तक है, 24 घंटा हो गया वहाँ वहीं पर हमारे को, लेकिन अभी तक हमको FIR दिखाती है लेकिन पुलिस वो रख ले लेती है। तो मैडम बोली नहीं नहीं आपका FIR हो गया है। मैं बोला किसके नाम से हुआ है? तो एक रिक्शा वाले के नाम से। बोला हमारा ही रिक्शा वाले से क्या संबंध है, हमारा तो डेड हुआ है, बाहर हुआ है, कोई रिक्शा में बैठ के तो हुआ नहीं है, तो हमारा FIR rickshaw वाले से क्या संबंध है, हमारे इनके नाम से FIR हो, जो औरत मरी थी उनके पति के नाम से FIR हो। बोलते हैं जाके उधर ही बात करो। फिर इनका रिश्तेदार थे तो वो कोई वकील से वो संपर्क किए तो वकील ने एक हमको इनको लेटर बना करके दिया, तो ये लेके आए मेरे पास। मैं बोला देखो हमारा वकील लेटर दिया है, तो वो लेटर के माध्यम से मैंने यहाँ के जो vasailive जो ये हैं आयुक्त हैं पुलिस का कमिश्नर, उनके पास ये लोग को मैंने 3 बजे भेजा था। तो वो लेटर भी है, वहाँ स्टाम्प भी कराए, कमिश्नर से बात भी ये लोग की हैं, दो दो जन कमिश्नर वहाँ से फोन लगाए हैं वसई स्टेशन में। तो ये लोग बोले कि ठीक है कमिश्नर से इससे क्या बात हुआ हम नहीं जानते हैं। उसके बाद में कमिश्नर बोले कि एक काम करो कि तुम जाओ बॉडी लेकर के आओ और उसको पोस्टमार्टम कराओ, पोस्टमार्टम पेपर लेके जाओ, वसई वाले देंगे पुलिस स्टेशन में।
पैसा नहीं भरेगी।
कौन बोलता है ऐसा?
वो बिल्डर में जो उसको पैसा भरा था हॉस्पिटल में, वो भी तो तुम बोलोगे चौकी में जाओगे तो हम नहीं सहारा देगा, हम सहारा नहीं करेगा।
अच्छा, वो बिल्डर तुमको धमकी दे रहा है? भाई जरा आप इधर आओ। अभी ये जो बॉडी है, आपके पत्नी की जो बॉडी है, वो बॉडी कहाँ है आपको मालूम है?
वो बॉडी कहाँ है? बॉम्बे हॉस्पिटल में उसने उसका एक्सपायर हुआ।
हाँ।
और बॉम्बे हॉस्पिटल में हमने गया कल, पैसा भरा, उसका पावती भी लेके आया।
हाँ। हाँ। हाँ।
और उसके बाद में वहाँ बॉडी के लिए हम कहे कि अभी और भी थोड़ा घर वाले आ जावे तो फिर हम बॉडी लेने के लिए जाए। तो वहाँ पे गया तो बॉडी के उधर का डॉक्टर बोलते बॉडी लापता हो गया। हम के कैसे लापता हो गया? तो फिर वहाँ पे डॉक्टर बोलता है कि वो रिक्शा वाले आए थे यहाँ पे, जे जे हॉस्पिटल में जाइए, इधर जाइए, भागदौड़ में हमको लगाया गया। अब बाद में शाम रात को गया फिर वापस, तो फिर मालूम गिरा कि वहाँ पे पुलिस वाले लोग आके, रिक्शा वाले आके साइन करके वो बोले कि हमारा बॉडी है, और पेपर लेके भाग लिए वो लोग।
मैं लेके जा रही हूँ।
आपके पास अभी तक बॉडी आई ही नहीं है?
नहीं, अब बिना ये बांगली हॉस्पिटल से बिना साइन किए हुए हमारा वो,
नहीं नहीं नहीं
आपको पता है भी बॉडी कहाँ है?
नहीं।
अभी हमको वो कुछ भी नहीं पता अब कहाँ है वो बॉडी।
हमारे चैनल SaifNewsLive पे अपने व्यापार एवं सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु मोबाइल नंबर 7385952786 अथवा 7738267786 पर।